लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण में Himachal Pradesh की चारों सीटों पर वोटिंग होनी है और साथ ही प्रदेश की छह विधानसभा सीटों पर भी उपचुनाव होना है, जिस पर प्रदेश की सरकार का भविष्य टिका हुआ है। काफी अहम है हिमाचल प्रदेश कांग्रेस पार्टी के लिए और यही वजह है कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी आखिरी दिनों में हिमाचल में कैंप की हुई हैं और जीतोड़ मेहनत कर रहे हैं प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू चुनाव प्रचार में। हम धर्मशाला में हैं। सुक्खू साहब, हमें समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कितनी बड़ी चुनौती है आपके सामने, चार लोकसभा की सीटें और छह विधानसभा की सीटें, और असली निशाना क्या है, लोकसभा चुनाव या विधानसभा के उपचुनाव?
देखिए, चुनौती जितनी मर्जी बड़ी हो, ये जनता की अदालत है। लोकतंत्र की ताकत जनबल में होती है, जनता फैसला करती है। मेरा ये मानना है कि जिस प्रकार सत्ता की कुर्सी को हथियाने के लिए धन का प्रयोग किया गया है, जनता उस मामले में निश्चित तौर पर एक जून को जब वोट डालने जाएगी तो जो नोट के दम से सत्ता की कुर्सी हथियाना चाहते हैं उनको सबक सिखाएगी।
यहाँ इस बार चुनाव में आपका सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? आप ये कह रहे हैं कि जो आप, आपकी सरकार को एक तरीके से गिरान, डिसमेंटल करने की कोशिश हुई राज्यसभा चुनाव के समय में, छह विधायक आपके दूसरी तरफ चले गए, क्या वो सबसे बड़ा मुद्दा है?
देखिए, जो भी चुनाव है ये, इसमें हिमाचल में भविष्य की राजनीति की दिशा और दशा तय करने वाला है। जो छह बिके विधायक है उन्होंने हाथ को बेचा है और कमल को खरीदा है। हम जनता के बीच में कह रहे हैं, जो आ, हाथ के चुनाव हाथ का ना हो सका वो कमल का क्या होगा। इसलिए ईमानदार बीजेपी कार्यकर्ताओं के दिल में भी दुख है। और ये चुनाव साढ़े तीन साल के लिए होने वाला है विधानसभा का, तो ईमानदार बीजेपी कार्यकर्ताओं वालों के भी मन में पीड़ा होगी कि ये कैसे होता है जिसने हाथ बेच दिया और कमल खरीद लिया। तो विधानसभा चुनावों में तो हमारा मानना है और लोकसभा चुनावों में भी हमारा मानना है, हिमाचल की जनता इस चीज़ को पसंद नहीं करती है। देव संस्कृति की भूमि है, पहली बार हिमाचल में ऐसा हुआ है और इसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा।
आप बीजेपी कार्यकर्ताओं को अपील कर रहे हैं कुछ कि जो <laughs> आपकी पार्टी से बीजेपी में आए हैं उनको ना जिताएँ?
नहीं, ये बीजेपी कार्यकर्ताओं का प्रत्याशी नहीं है, ये तो खरीदे हुए कमल के प्रत्याशी है। तो खरीदा हुआ कमल को बीजेपी के कार्यकर्ता क्यों पसंद करेंगे?
आप मुद्दा बना रहे हैं जो आपके छह विधायक चले गए बीजेपी में। एक सवाल तो यह भी है कि आखिर कांग्रेस के ही विधायक क्यों टूटते हैं, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि लोकसभा चुनाव के माहौल में ये उपचुनाव,
गलत बोल रहे हैं। कांग्रेस के विधायकों को तब तोड़ा जाता है, ये एक और डिपार्टमेंट बन गया। महाराष्ट्र में क्यों टूटे, मध्य प्रदेश में क्यों टूटे? तो ये तो आप खोज करिए कि क्यों टूटते हैं।
हर जगह विपक्ष के ही क्यों टूटते हैं सर? क्या लगता है आपको?
नहीं, सत्ता जिनकी सत्ता होती है उनके टूटते हैं।
सर ये बताइए कि चूंकि लोकसभा चुनाव के साथ में ये चुनाव यहाँ पर उपचुनाव भी हो रहा है और आपकी सरकार का भविष्य टिका हुआ है, ये कि, कितने प्रेशर, क्या प्रेशर में है कि आपको सरकार भी बचानी है और दिल्ली चार लोगों को जिताकर भेजना भी है लोकसभा?
नहीं, ये गलत नहीं। पहले तो आंकलन ठीक नहीं है, आप गलत फहमी में हैं। अठासठ की असेंबली है हमारी, चौंतीस अभी हमारे प्रेजेंट विधायक है, जिसमें से दो विधायक हमारे लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, मंडी से विक्रमादित्य और शिमला पार्लियामेंट से विनोद सुल्तानपुरी जी। तो कोई सरकार अगर गिरती होती तो इतना मूर्ख होता कि अपने एमएलए को चुनाव लड़ा।
आप इतने कॉन्फिडेंस में कि आपने दो विधायकों को चुनाव लड़ा, आपकी सरकार सुरक्षित है?
नहीं, कॉन्फिडेंस में नहीं, हमारे पास संख्या बल है। वो एक महीना कोशिश कर रहे रहे हमारी सरकार को गिराने के लिए। जब सरकार आ, को गिरा नहीं सके, ईमानदार विधायकों ने अपना ईमान नहीं बेचा, तो सरकार बची। तो अब मेजोरिटी हमारे पास है, चौंतीस हमारे पास है, पच्चीस उनके पास है, तो कैसे सरकार बनाएंगे?
ठीक है, लेकिन बीजेपी के नेता तो बार बार अमित शाह जी भी आए थे, जयराम ठाकुर बार बार बयान उनका आप सुनते ही होंगे, वो सब लोग कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव नतीजों के बाद हिमाचल में सरकार बदलने वाली है, बीजेपी की सरकार बदलने
नहीं, वो तो सिर्फ अपने कार्यकर्ताओं को इकट्ठा रखना है। उनके कार्यकर्ताओं में जोश नहीं है। वो अपने कार्यकर्ताओं को एक सपना दिखाना चाहते कि चार जून को हमारी सरकार बनाएंगे। सरकार तो संख्या बल पर बनती है ना। तो हिमाचल की जनता पढ़ी लिखी है, हिमाचल की जनता जब पढ़ी लिखी है तो उस समय फैसला कर देगी।
आपकी सरकार को कोई खतरा नहीं है।
मुझे तो आप बताइए कौन सा खतरा चुनाव लड़ रहे हैं? वो तो एक जनवरी में जो खतरा था उसके बाद से अब तो चुनाव आ गया।
प्रधानमंत्री आए मंडी, बड़ी सभा की, उन्होंने कहा कि चार जीरो का मूड उन्हें हिमाचल में दिख रहा है, पिछली बार भी चार जीरो से जीते थे और उन्होंने कहा कि छह के छह जो विधानसभा की सीटें उपचुनाव की वो भी बीजेपी जीतेगी। क्या आप जवाब देंगे प्रधानमंत्री?
हिमाचल की जनता एक जून को तय करेगी और अब तो जनता की अदालत में जनता ही फैसला चार जून को बताएगी।
जनता चार जून को करेगी, लेकिन उसके पहले एक जून को खड़गे जी ने दिल्ली में मीटिंग बुला ली है इंडिया गठबंधन की। क्या आप लोगों को कॉन्फिडेंस है कि चार जून को नतीजों में आप लोग बहुमत का आंकड़ा पार करने वाले हैं? बहुमत रिजल्ट से पहले ही आप लोग मीटिंग बुलाए हैं इंडिया गठबंधन की आप लोगों ने।
नहीं, मैं तो हिमाचल की राजनीति के बारे में जानता हूँ, मैं दिल्ली की राजनीति में ज़्यादा मेरा हस्तक्षेप नहीं और मैं ना ज़्यादा ध्यान
लेकिन आपने प्रचार तो किया है सुक्खू साहब, हिमाचल के बाहर भी किया है, आपके पास क्या फीडबैक है? देश भर में कितनी सीटें इंडिया अलायंस जीतने जा रही है?
नहीं। मुझे हाई कमांड का हुक्म था रायबरेली जाने का, मैंने वहाँ प्रचार किया और मुझे खुशी है कि मैंने अपने नेता राहुल गांधी की जी के लिए प्रचार किया।
अगर आ, सरकार बनती है सर इंडिया अलायंस की, आप क्या चाहेंगे, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर आप देखना चाहेंगे देश में?
ये तो वही फैसला करेंगे मेरे लिए।
आपकी निजी राय क्या है?
नहीं, दिल्ली की राजनीति में मैं ज़्यादा हस्तक्षेप करता नहीं और मैं ना रुचि रखता हूँ।
आप शिमला में ही बने रहेंगे और आप मुख्यमंत्री यहां पर कंटिन्यू रहेंगे?
साढ़े तीन साल तक तो जब तक हमारी सरकार है तब तक तो मुख्यमंत्री रहेंगे साढ़े तीन साल तक।
एक आखिरी में पूछूंगा सर, मंडी सीट पर पूरे देश की नजर है, अभिनेत्री हैं कंगना रनौत, बड़ा चेहरा है, वो लड़ रही हैं और वो आपके आपकी सरकार पर भी खूब निशाना साध रही है। मंडी के चुनाव को सुक्खू साहब आप कैसे देखते हैं, वहां पर किस तरह का नतीजा आप देखते
मंडी में कांग्रेस जीतेगी।
हैं, नतीजा और अंतर क्या रहेगा?
हमने नतीजा अंतर इतना तो भविष्य वक्ता नहीं हूँ।
नहीं है। और चलते चलते चलिए मैं आपको हेलीकॉप्टर तक छोड़ता हूं।
धर्मशाला में हम बात कर रहे हैं, मेरे पीछे खूबसूरत धर्मशाला का क्रिकेट स्टेडियम है और पीछे वो हिमालय की चोटियों पर बर्फ भी गिरी हुई है। सुक्खू साहब, प्रधानमंत्री ने एक इंटरव्यू में एक बार फिर से ये मुद्दा उठाया है कि उन्हें कई सारे अपशब्द कहे गए हैं पिछले 24 सालों के उनके सार्वजनिक जीवन के करियर में। इस पर आ, उनका कहना है कि वो प्रूफ हो गए, एक तरीके से गाली प्रूफ हो गए हैं। आप कैसे देखते हैं प्रधानमंत्री के इस कमेंट?
मैंने मैंने कभी सुनी नहीं है।
नहीं, उन्होंने अभी अभी इस, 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 इस चीज को एक अपने इंटरव्यू में बोला है सर।
नहीं, मैंने नहीं सुने, धन्यवाद।
आप इस पर रिएक्ट नहीं करना चाहते?
नहीं, मैंने सुने नहीं तो मैं क्या रिएक्ट करूंगा, धन्यवाद।
ठीक है, एक आखिरी में विद your permission sir, इस बार लोकसभा चुनाव में कांग्रेस महिलाओं को एक लाख रुपए गरीब महिलाओं को देने का वादा कर रही है, लेकिन हिमाचल में आप विपक्ष आपको घेर रहा है कि विधानसभा चुनाव में आप लोगों ने पंद्रह सौ रुपए देने का वादा किया था, लेकिन वो फुलफिल आपने नहीं किया है।
फिर आपको ये सवाल पूछना नहीं चाहिए जब आपको पूरी जानकारी नहीं। हमारी इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि के तहत ये योजना शुरू हो चुकी है और दो लाख सैंतीस हजार महिलाओं को पंद्रह सौ रुपया मिल चुका है, मिल चुका भैया, देना नहीं।
देना शुरू कर दिया आपने।
और बाकी जिनके फॉर्म भरने थे उन फॉर्मों को भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी जाकर चुनाव आयोग से रुकवाया और पैसे भी रुकवाए। हमने दिल्ली दी तो अब उन्होंने हमको बोला कि आप फॉर्म तो भर सकते हैं पर पैसा चुनावों के बाद डलेगा, चार संहिता के बाद डलेगा। तो एक मुख्यमंत्री के तौर पर मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी में पंद्रह सौ महिलाओं के रुकवाने के लिए चुनाव आयोग का सहारा लिया है। पर मैं अपनी हिमाचल की महिलाओं को यह आश्वासन देना चाहता हूं कि अप्रैल के पंद्रह सौ रुपया और मई के पंद्रह सौ रुपया, तीन हजार रुपया जून के चार संहिता हटने के बाद उनके पड़ जाएंगे। बाकियों को जिनको पड़ गए वो अपना ले रही है। ऑन गोइंग योजना, इसको रोका नहीं जाना चाहिए था। और आठ सौ करोड़ का आर आठ पहले बजट का आठ सौ करोड़ रुपया हमने इसके लिए प्रावधान किया।
चारों सीटों में से कितनी? लोकसभा की चारों सीटों में कितनी सीटें?
तो हम तो दस की दस सीटें जीतेंगे।
छह विधानसभा की और चार लोकसभा की।
जी।
बहुत बहुत शुभकामना आपको सुक्खू साहब। तो सुखविंदर सिंह सुक्खू कॉन्फिडेंट है लोकसभा चुनाव में चारों सीटों पर जीत को लेकर और विधानसभा की जो की छह सीटों पर उपचुनाव है उसको लेकर के, और उनका कहना है कि उनकी सरकार को कोई खतरा नहीं है। और पिछले दिनों में राज्यसभा चुनाव के वक्त जिस तरीके से यहां पर कांग्रेस के विधायक बीजेपी के पाले में चले गए थे, उसको एक बड़ा मुद्दा बना रहे हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। और इसके आधार पर न सिर्फ कांग्रेस बीजेपी को घेर रहे हैं बल्कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं से भी अपील कर रहे हैं कि वो कांग्रेस से आए हुए उम्मीदवारों को ना जिताएं। बहरहाल जनता क्या फैसला करेगी हिमाचल की चारों सीटों पर और विधानसभा के यहां के उपचुनाव पर, ये तो चार जून को ही पता चलेगा। कैमरा पर्सन वेद पांडे के साथ जैनेन्द्र, ABP news, धर्मशाला।